नमस्कार दोस्तों, सीएमओ हिमाचल प्रदेश की तरफ से एक अपडेट आ चुकी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, और काफ़ी टाइम से सभी इंतज़ार कर रहे थे कि क्या होगा। साठ दिन का टाइम है, साठ दिन की डेडलाइन है, क्या होगा। लेकिन वो सुखविंदर सिंह सुक्खू जी ने सामने आकर खुद प्रेस में ब्रीफिंग की है कि जो हमारा हमारा क्या किसी का नहीं है, H P S S C Himachal Pradesh public service commission, Himachal Pradesh staff selection commission जो है अब वो काम नहीं करेगा, उसको इन्होंने बिल्कुल पूरी तरह से ख़त्म कर दिया है। और जो भी इसकी पेंडिंग भर्तियां थी, कुछ एक की डॉक्यूमेंटेशन होनी थी, कुछ एक के फाइनल रिजल्ट्स आने थे, और कुछ एक नई वैकेंसीज निकली थी 1645 के अप्रॉक्सीमेट, और कुछ एक पिछले टेस्ट रह गए थे जो जे ओ I T नौ सौ पैंसठ का भी जिसमें है, तो वो सभी जो हैं अब Himachal Pradesh public service commission Shimla को दे दिए गए हैं। तो अब जो HPSSC का काम देखेगा H Himachal Pradesh public service commission देखेगा, और जो कि क्लास वन ऑफिसर्स की रिक्रूटमेंट करता है, H A S, allied services, नायब तहसीलदार, तो उनकी रिक्रूटमेंट करता है, तो उनको ये जिम्मा दे दिया है जब तक कि कोई नई रिक्रूटिंग एजेंसी ना बनाई जाए। तो इससे तो हमें ये लगता है कि आ, कुछ सही करना चाह रहे हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू जी, व्यवस्था परिवर्तन करना चाह रहे हैं। Let's see, धीरे धीरे सबको पता लग जाता है, जैसे कि एक साल डेढ़ साल होएगा इनकी गवर्नमेंट को, तो सबको पता लग जाएगा कि ये कितना काम कर रहे हैं और कितना नहीं कर रहे हैं। अभी तो स्टार्टिंग है, अभी तक सही डिसीज़न भी ले रहे हैं, कुछ एक में दिक्कत भी आ रही है वैसे चल अभी, लेकिन जो इन्होंने कहा है उनको पूरा करते हैं कि नहीं करते हैं वो भी देखने वाली बात होगी। तो सारा काम जो है अब HPPSC को दे दिया गया है, उनके ऊपर भी काफ़ी वर्कलोड बढ़ जाएगा क्योंकि उनके टेस्ट्स भी काफ़ी, उनके रिजल्ट्स भी काफ़ी लेट आते हैं, तो दिक्कत तो बहुत होने वाली है आगे भी स्टूडेंट। और मेन जो फंसता है, मेन जो फ्रस्ट्रेशन होती है वो स्टूडेंट्स को होती है, बेरोज़गार बंदों को होती है। तो इसीलिए अब इसके ऊपर सुखविंदर सिंह सुक्खू जी को, HPPSC को सख्त आदेश देने चाहिए कि जल्द से जल्द और एक टाइम बाउंड मैनर में इस प्रोसेस को चलाया जाए, HPSSC को एक अलग उसमें लिया जाए। ऐसा ना कहें कि जी हमारा हम हमने एच एस का पेपर कराना है, नायब तहसीलदार का पेपर कराना है, हमारे पास वर्कलोड बहुत ज़्यादा है, तो हम बस लटका लटका के आगे काम करते रहें। तो एक बहुत ही ये सिस्टम ख़राब होएगा। और नेक्स्ट बात करते हैं हम आगे, देवा रे देवा, ये तो होगा ही होगा। सुक्खू जी ने यह भी कहा है कि जब तक नई भर्ती एजेंसी तय नहीं हो जाती है तब तक राज्य लोक सेवा आयोग इस भर्ती प्रक्रिया को पूरी करेगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि कर्मचारी चयन आयोग की ओर से ली गई जिन लिखित परीक्षाओं का अभी रिजल्ट नहीं आया है उनकी आगे की प्रक्रिया राज्य लोक सेवा आयोग करेगा। इसी तरह जिन पेपरों के बच्चों को रोल नंबर दे दिए गए थे उनके पेपर भी लोक सेवा आयोग करेगा। सुक्खू ने कहा कि आयोग में निचले स्तर से लेकर उच्च स्तर तक के स्टाफ की पेपर लीक में संलिप्तता सामने आई है। कहा कि मामले में पहली चार्ज शीट फाइल की जा रही है, सप्लीमेंट्री चार्जशीट जल्द फाइल फाइल की जाएगी। और आपको तो पता है कुछ एक बंदे तो नौकरी पे लग चुके हैं जिन्होंने पेपर खरीदा है, टॉपर्स हैं, सबको पता है। अब देखते हैं आगे सुखविंदर सिंह सुक्खू जी क्या डिसीजन लेते हैं, कैसे उनको बाहर का रास्ता दिखाते हैं। बाहर का रास्ता दिखाना चाहिए, वो डिज़र्व करते हैं क्योंकि उनको बाहर का रास्ता, और ये हमारे हमारे नहीं है, अब हमारे क्या पहले समझते थे लेकिन ये नहीं है। HPSSC के पूर्व चेयरमैन मिस्टर जितेंद्र कंवर हैं, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि ये HPSSC को अच्छे से चलाएं क्योंकि ये क्लास वन ऑफिसर है, लेकिन ये इस काम को नहीं कर पाए और इन्होंने HPSSC को ताला लगवा दिया। तुम क्योंकि इनकी सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है तो ये कुछ नहीं कर पाए। और नेक्स्ट बात करेंगे, पिछले दो महीने से आईसीयू में पड़े HPSSC, दो महीने से आईसीयू में पड़ा है HPSSC ने आखिरकार आज अंतिम सांस ली। Rest in peace HPSSC, आज इसका काम ख़त्म हो गया और ये रेस्ट इन पीस चला गया। लेकिन फ्रेंड्स आप कमेंट में ये ज़रूर बताना कि ये जो बंदा इतनी मेहनत से तैयारी कर रहा है, अब जितने टेस्ट हुए हैं और कुछ एक जो बंदे पैसे देकर नौकरी ले गए हैं, लेकिन उनका क्या कसूर था जो उनकी जगह लगने थे और वो नौकरी पे ना लग, लगे, तो उनका क्या कसूर था। लेकिन बोलते हैं भगवान के दर में घर में देर है अंधेर नहीं, तो वो फंसेंगे और उनको सड़क पे आना पड़ेगा और सारा जो आज तक उन्होंने कमाया है उनको पास पैसा वापस करना पड़ेगा। और ये ऑफिशियली अनाउंस कर दिया गया है, गवर्नमेंट ऑफ हिमाचल की तरफ से नोटिफिकेशन आ गई है कि जो भी ये HPSSC है ये कैसे उनको हैंडओवर कर दिया गया है। और इसमें ये भी बताया गया है कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन जो था वो जो इंक्वायरी रिपोर्ट थी उसमें integrity and credibility of HP staff selection commission is in doubt. तो उनके काम काज वो डाउट में था सारा काम, तो इसीलिए जो सारा काम किसको दे दिया गया है अब पब्लिक सर्विस कमीशन को दे दिया गया है। तो फ्रेंड्स आपको ऐसी ही अच्छी वीडियोस इन फ्यूचर मिलती रहेंगी और हम आवाज़ उठाते रहेंगे। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल में बहुत सारे जीके के ट्रिक्स हैं उन्हें विजिट कीजिए, जिससे आपको जीके के सेक्शन में काफ़ी हेल्प मिलेगी और भी काफ़ी आपको इस चैनल से स्टडी मटेरियल भी मिलेगा। और हम धीरे बीच बीच में आवाज़ भी उठाते रहेंगे जो भी जहाँ पे भी गलत होता रहेगा। तो इसी के साथ हम वीडियो को ख़त्म करते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।